एक इमानदार आफिसर को चकना चूर करने के लिए, एक सूपरस्टार के बेटे को ड्रक्स केस में जेल से बाहर निकलवाने के लिए, पूरे NCB के टीम की कारवाई पर सवाल उठाने के लिए कितनी गंदी और घिनौनी साज़िश रची गई। इसे देखकर तो बड़े बड़े फिल्म स्क्रिप्ट राइटर्स भी चौक चाएंगे। ऐसी साज़िश आज तक स्रिफ फिल्मों में देखी गई। मगर पहली बार पूरे हिंदुस्तान ने देखा कि किस तरह समीर वानखिड को दबाने के लिए पूरी पठखता तयार की गई। जिसमें कानून और कोर्ट का भी बखू भी इस्तमाल किया गया। मगर कहते हैं ना सच को छुपाया नहीं जा सकता। और अब मुंबई पुलिस ने जो खुलासा किया है वो वाकई बेहत हैरानी भरा है। मुंबई पुलिस ने NCB को और समीर वानखिड को पूरी तर को सही ठहराया है। मुंबई पुलिस का यह खुलासा आरेन खान समिए कुरूज ड्रग केस में सबी आरोपियों के लिए खत्रे का सायरन माना जा रहा है। तो ऐसा क्या क्या मुंबई पुलिस ने और कैसे समीर वानखिड को मिली क्लीन च्ट आरेन खान के लिए मुसीबत आपको बताते हैं सब आप भी इस वीडियो को लाइक और शेयर कर अपना प्यार और सपोर्ट दिखाएं और मुंबई पुलिस के इस खुलासे पर आप भी अपनी बात अपनी रहे जरूर रखें कमेंट जरूर करें तो सुशान सिंग राजपूद केश में मुंबई पुलिस की भारी बदनामी हुई थी मुंबई पुलिस सुशान की मौत को शुरु से स्यूसाइट करार देती रही जबकि सुशान के फैंस लगातार इसे प्लान्ट मर्डर बताते रहे हैं खेर सुशान्थ केस की जाच तो CBI के पास है मगर इस दोरान मुंबई पुलिस की खूब किरकिरी हुई थी यहां तक कि मुंबई पुलिस पर सुशान्थ केस से जुड़े आरोपियों की मदद करने के गंबीर आरोप लगे थी जिसे लेकर करीब 6 मेने तक खूब ड्रामा भी चला और खुद को स्कॉटलेंड पुलिस बताने वाली मुंबई पुलिस की खूब मिट्टी पलीत हुई थी मगर आर्यन खान केस में मुंबई पुलिस ने उस गलती को नहीं दोराया और अपनी जाच को बेहत गुप्त रखा और पूरे दो धाई महीने बाद चौकाने वा था कि आर्यन को बचाने के लिए एंसीबी नया और समीर वानखेडे ने 25 करोड की शर्त रखी थी जिसमें से 8 करोड रुपे समीर वानखेडे को पहचाने थे और इसके लिए शारुक खान की मैनेजर पूजा ददलानी ने 50 लाग का टोकन भी दिया था और बाकी की रकम आर सैम डिसुजा नाम के शक्स को भी जबरन इस केस में लाकर खड़ा कर दिया ताकि वो भी समीर वानखेडे के खिलाब गवा बन जाए और समीर वानखेडे पर वसूल के आरुप सिद्ध हो जाएं मगर आपको जानकर हैरानी होगी दोस्तों कि ये सब आरुप बे सैम डिसुजा सब जूट है और सब मनगरंत है ये कहना हमारा नहीं है बलकि ये कहना है खुद मुंबई पुलिस का मुंबई पुलिस के मताबिक आरेन केस में किसी भी तरह की वसूली की बात सामने नहीं आई है किसी भी तरह के सबूत एंसीबी अधिकारियों के खिलाप न की गई थी तब मुंबई पुलिस ने एक special investigation टीम का गठन किया था और वसूली के मामले की जाच शुरू की थी हाला कि जाच के बाद मुंबई पुलिस का कहना है कि उन्हें आरेन खान केस में वसूली के मामले में कोई भी ठोज सबूत नहीं मिले मुंबई पुलिस ने अपने official statement में कहा अगले आदेश तक cruise drug केस के संबन्द में कथित वसूली के आरोब की जाच को पूरी तरह रोग दिया गया है मुंबई पुलिस ने मामले की जाच के लिए विशेश जाच दलका गठन किया था और लगबग 20 लोगों से पूछताच की थी अभी तक इस मामले में को बड़ा शड़ेंत्र रचा गया समीर वानखेड की अब तक की बेदाग नौकरी पर कई प्रश्ण चिनन लगाया गया और आरियन को तो ऐसे पेश किया गया जैसे कि वो कोई नादान बेचारा बच्चा है और उसे जबरन गिरफतार किया गया वो भी 25 करोड के लिए जबक के रडार पर आ सकते हैं और मुंबई पुलिस के इस खुलासे पर आपका क्या कहना है आप भी कमेंट में अपनी बात अपनी राइज जरूर रखें और वीडियो को लाई कर शेर कर अपना प्यार और सपोर्ट जरूर दिखाएं तो मुंबई में अक्तुबर के महीने से ही आरेन खान को लेकर बवाल मचा हुआ है आरेन खान को ड्रक के समीर वान खेड़े और उनकी टीम ने गरफतार किया और तब के बाद सही लगातार कुछ लोगों ने इस कारवाई पर सवाल उठाएं तो कुछ ने कहा कि समीर वान खेड़े बॉलियोट से ड्रक का परदा पा जेलनी पड़ी अब आर्यन को जमानत मिली तो इस दोरान लंबे समय से महाराष्ट सरकार की मंतरी नवाब मलिक समीरवान खेड़े के खिलाब कई दावे कर रहे थे कई खुलासे कर रहे थे और यहां तक कह दिया था कि अब समीरवान खेड़े की नौकरी जाएगी वर्दी पे उतर जाएगी मामला बेहत संगीन हो गया समीरवान खेड़े को आर्यन की जाँच से हटा कर दिल्ली से आई टीम को जाँच सौंपती गई लेकिन अब एक पर फिर से मामले में नया ट्विस्ट आ गया है जी हां एक पर फिर पूरा मामला पलटता हुआ दिख रहा है हालात यह हैं कि नवाब मलिक के जेल जाने की तैयारी हो गई है और यह किसी और नहीं बलकि खुद नवाब मलिक ने बताया है लेकिन पहले अपनी गिरफतारी को लेकर नवाब मलिक क्या बोले वो देखिया और समझिये नवाब मलिक ने ट्वीट किया कि उनके घर सरकारी मेमान आने वाले है जी हां नवाब मलिक ने ट्वीट किया साथियों सुना है मेरे घर आज या कल में सरकारी महमान आने वाले हैं हम उनका स्वागत करते हैं डरना मतलब रोज रोज मरना हम लड़ेंगे चोरों से अब यहाँ पर नवाब मलिक का सरकारी महमानों से साफ साफ मतलब केंद्रिय जाँच एजन्सियों से था नवाब मलिक का साफ कहना था कि जाँज एजन्सिया उनके घराने वाली हैं उनकी गिरफतारी भी हो सकती है उन्हें सलाखों के पीछे डाला जा सकता है और साथी साथ नवाब मलिक ने ये भी लिखा कि डरना नहीं है क्योंकि रोज मरने वाली कंडिशन है जब नवाब मलिक का ये ट्वीट ठीक उस माफी के बाद आया जो की नवाब मलिक ने बॉंबे हाई कोट में दी ऐसे वैसे नहीं बल्कि एफिडेट हलफ नामा देखकर समीर वानख्यडे को लेकर माफी मांगी है जी हाँ, बिल्कुल सही सुनने हैं आप, समीर वान खिड़े पर पब्लिकली कई तरह के आरोप लगाने वाले नवाप मलिक नी कोट में बाकाइदा हलप नामा दिया, मापी मांगी और वो भी बिना शर्क